हेलो अब्रिवन सो आज बताने सा रहे हैं बिल्ड डिस्काउंट काल्कुलेटर यह फ्लो का पार्ट है यह एक प्रोजेक्ट है यह बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है इसमें आप सबसे पहले फिल्ड को सेट करोगे सो यह कैसे सेट होगा कैसे डिस्काउंट करें इस प्रोजेक्ट में यह दिखाए गया है सबसे पहले लांच करेंगे और सबस्टेप फॉलो करेंगे कि अज करेंगे सो हमारा step by step follow करेंगे तो first step हमारा setup में जाना है and after that जाना object manager में and opportunity record पे काम करना है ठीक है so opportunity record हमने यहाँ copy कर लिया and सबसे पहले setup में already हम setup में है अगर आप setup page में नहीं हो तो यह setup पे click कर देना तो यह setup page हो जाएगा and उसकी बाद आपको object manager tab में जाना है इस object manager tab में and उसकी बाद आप यहाँ देख रहे होंगी quick find box उस quick find box पे opportunity select कर लेना और आप इस opportunity को click कर देना and उसके बाद में select करना है field in relationship and उसके बाद में click new so field in relationship पे click किया so यह आप आप देख रहे होगे tab in new का so new पे click करेंगे कुछ इस तरी के पेज आएगा so data type हमें select करना है so data type में आप देख रहे होगे select percent and उसके बाद में click next so data type हमारा percent है percent इसलिए है क्योंकि हमें जो data इसकी currency में चाहिए so इसलिए इसलिए हम percent में ले रहे है आप यह देख रहे होगे discount percentage discount percentage लेंख देख रहो 18 decimal places 0 जो लेंख 13 फिल्ड ने मरा ओरड़ी बाइड डिफोल्ट है and decimal places 0 है ठीक है उसके बाद में description यहां से copy कर लेंगे और यहां प्रेस कर देंगे and help text यहां से copy कर लेंगे और यहां प्रेस कर देंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा new custom field opportunity new custom field का हमारा details कुछ इस तरीके से दीखेगा and उसके बाद में आपो क्या करना है click next twice आप यहां देख रहे होगे next हमें toys पर click करना है उसके बाद में save and new so next twice पर करना है so एक बार में next click किया फिर दूसरा बार next click किया तो टोईस next हो गया फिर उसके आप में save and new new data column लेना select formula करना अब हमें formula लेना और उसके बाद में click next so हमें formula लेना formula data type हमारा formula होना चाहिए and next इस बाद मिसली कर रहे है क्योंकि हमें currency में हमें calculate करना है क्योंकि इस प्रॉजेक करना में मैंने आपको दिखाया builder discount calculator so that's why हमें percentage in formulas में data type लेना है और उसके आद हमें add formula filled with these values यह सारे values पे हमें fill label अब हमारा fill label name है जब देख रहे हैं by default अफ़र्ण है फिर फार्मुला रिटन टाइप हमारा currency होना चाहिए फार्मुला रिटन टाइप हमारा क्या है currency होना चाहिए और decimal value decimal places हमारा two होना चाहिए और decimal places आप देख रहे होंगे यहां टू उसके बाद में आप यहां देख रहे होगे click next to get to the next window नेक्स window में जाने के लिए हमें यहां पर next के बाल क्लिक करना है उसके बाद में आप देख रहे होंगे एंटर फर्मूला भी हां फर्मूला में एंटर करना है तो फर्मूला एंटर करने के लिए आप यहां देख रहे होगे डिस्काउंट एमाउंट करेंसी इसमें हमें क्याट करने है हो इंटर और ओनन डिस्काउंट पर सेंटर को सी सब कैसे इसको करते है बताती हों इंसर्ट मार्ज फेल्ड में इंक पइंडर क्लिक करेंगे इंसर्ट रपरेतर कि वतिप्लाई यहांद में ऐसके बाhöговाद में पर इस उत्क पर अफ्रißtर युए प्रेक्ट ऑन ने less उसके बाद में इन ब्रेक्ट भी होर्द जो है और यहां डरेक्ट में भृदक उप्रेक्टा इस इस इत्सक्राइट कर दिया है फिर इसके बाद में ये हमारा है फार्मूला इसके बाद में चेक सेंटाक्स इसके बाद में डिस्क्रिप्शन कॉपी कर देंगे आज प्लाद में हमक्रक्षा इसके बाद में एक फॉपी बाद में अप्लाद में क्लिक नेक्स जाए देन तो बाद नेक्स करने भी बाद इंपोर्ट इंपॉड्ट पॉजट है सबस्टें पलंग। फट्टेंग। झाले वोे फट्टेंग। सबस्टेंग। मैं पलंग। जार्फुमादिए बेसे कुछा मैं। जार्फुमादिए एकार कारी सेविए डियूट सेविष जार्फ।